Module 103 causes of separation anxiety disorder, जिसके अंदर हम सबसे पहले बायोलॉजिकल कॉजेज़ को डिस्कस करेंगे। बायोलॉजिकल कॉजेज़ के अंदर सबसे पहली चीज़ जो है वो जेनेटिक आती है। तो इसको हम यूँ अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि ये कहा जाता है कि जिनकी मदर्स के अंदर बेसिकली डिप्रेशन का एलिमेंट मौजूद हो तो बहुत हद तक चांसेस होते हैं कि उनके जो ऑफ स्प्रिंग्स हैं उनके अंदर किसी किस्म का साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम जो है वो एग्जिबिट हो सकता है। इसी तरह अगर पेरेंट्स के अंदर यानी मदर के अंदर स्पेशली अगर एंजाइटी डिसऑर्डर जो है वो मौजूद होगा तो इट इज़ मोर लाइकली कि जो बच्चा है उसके अंदर भी एंजाइटी के जो फीचर्स हैं वो आ सकते हैं। तो इट माइट पॉसिबल कि जो एंजाइटी है वो जेनेटिकली ट्रांसमिट हो सक हो। देन जो अदर फैक्टर है वो हार्मोनल फैक्टर है जो कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी जो है वो बच्चे को इफ़ेक्ट कर सकती है। इसके साथ साथ अगर कॉर्टिसोल का जो लेवल है वो इंक्रीज़ हो जाए तो जिसकी वजह से एचपीए का फंक्शन जो है वो इफ़ेक्ट होता है और इसके फंक्शन के इफ़ेक्ट होने की वजह से बहुत हद तक चांसेस होते हैं कि जो सेरेब्रल वॉल्यूम है वो या तो रिड्यूस हो जाता है। इसके साथ साथ ये भी देखने में आया है कि जो हिप्पोकैम्पस का वॉल्यूम है वो भी आ, बहुत हद तक चेंज होना शुरू हो जाता है। तो this might be another factor. उसके बाद हम ब्रेन स्ट्रक्चर की बात करते हैं जिसमें अमेगडला और लिम्बिक सिस्टम की हम बात करते हैं। तो जो अमेगडला है आ, वो बेसिकली जो स्टार्टल रिस्पॉन्सेज होते हैं एंजाइटी से रिलेटेड और वो उनको एक्चुअली डील करता है, ठीक है। और इसके साथ साथ जो लिम्बिक सिस्टम है अगर इसके अंदर किसी किस्म की प्रॉब्लम आ जाए तो जो कोपिंग मैकेनिज़्म है यानी how to cope with the anxiety वो चीज़ जो है वो इफ़ेक्ट होना शुरू हो जाती है। तो ये दो जो ब्रेन स्ट्रक्चर के पार्ट हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं इन सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर। और एमआरआई की रिपोर्ट्स बताती हैं कि इन दोनों फंक्शंस ब्रेन के स्ट्रक्चर के अंदर अगर कोई फंक्शनल एबनॉर्मेलिटी हो तो उसकी वजह से भी सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर जो है वो एग्जिबिट हो सकता है। इसके साथ साथ हम कुछ डेवलपमेंटल कंसिडरेशंस जो हैं उनको अपने ज़हन में रखते हैं। डेवलपमेंटल कंसिडरेशन का क्या मतलब होता है कि एक ख़ास उम्र में जाकर जो बच्चा है वो कुछ सर्टन टाइप ऑफ फियर्स के साथ या एंजाइटी के साथ जो है uh, उनको एड्रेस कर सकता है या उनको ओवरकम कर सकता है, ठीक है। तो उसको हम अंडरस्टैंड करेंगे। तो उसमें हम सबसे पहले ये देखते हैं कि जो ज़ीरो टू सिक्स मंथ है उसके अंदर जो फियर है ये नेचुरली बच्चों के अंदर मौजूद होता है, ठीक है। लाउड नॉइसेस का फियर उनके अंदर होगा, ठीक है, या उनको फियर होगा कि उनकी सपोर्ट जो है यानी जिस तरह उनको लैप में लिया जाता है या हक किया जाता है वो चीज़ जो है वो, वो ना ख़त्म हो जाए। तो ज़ीरो टू सिक्स मंथ के अंदर ये फियर नेचुरल होता है। अगर ये होगा तो हम इसे इनअप्रोप्रिएट नहीं कहेंगे।
इसी तरह सिक्स टू एटीन मंथ के अंदर बच्चों को जो फियर ऑफ स्ट्रेंजर है या अपनी मदर से, यानी आपने अक्सर देखा होगा कि बच्चों ने अपनी माँ की जो शर्ट है उसको आमतौर पर होल्ड किया होता है, तो ये सिक्स टू एटीन मंथ का अगर बच्चा है तो दिस इज़ वेरी नेचुरल, ठीक है। तो इसके अंदर अगर वो ऐसा एक्सप्रेस करेगा तो उसको आपने ये नहीं समझना कि ये सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर है। उसके बाद टू टू थ्री ईयर्स के अंदर आप देखेंगे कि बच्चों के अंदर फियर डेवलप हो जाता है एनिमल से या इमेजनरी क्रिएचर से, यानी अगर वो कोई मॉन्स्टर्स वाले कार्टून देख रहे हैं तो इस किस्म के जो क्रिएचर्स होते हैं वो समटाइम उनके अंदर फियर इंड्यूस करते हैं। तो दो से तीन साल की उम्र तक बच्चों के अंदर ये फियर रहता है और ये अप्रोप्रिएट है। Then three to six years के अंदर हम देखते हैं कि बच्चों के अंदर स्ट्रोम से, डार्कनेस से या केयर गिवर के जो लॉस है कि खुदा ना खास्ता उनकी डेथ ना हो जाए या वो चले ना जाएं हमें छोड़ के, तो दिस इज़ समथिंग कि जो थ्री टू सिक्स ईयर्स की उम्र के अंदर बच्चों को ये फियर होता है और ये नेचुरल है। इसका मतलब ये है कि आफ्टर थ्री टू सिक्स ईयर्स जो बच्चा है वो इन फियर्स को कोप करने के काबिल हो जाता है, ठीक है। इसी तरह सिक्स टू टेन में बच्चे के अंदर नेचुरल होता है fear of school, worry, concern about bodily injury और फिजिकल डेंजर, क्योंकि ये वो वाले टाइम पीरियड है जिसमें आप देखोगे कि आम तौर पे बच्चा क्या कर रहा होता है, बच्चा खेल रहा होता है, बच्चा स्कूल जा रहा होता है, तो इस किस्म के जो फियर्स हैं वो उसके अंदर नेचुरली डेवलप हो जाते हैं, लेकिन विद टाइम वो उनके ऊपर ओवरकम करना सीख लेता है। दस से तेरह साल की उम्र के अंदर सोशल कंसर्न शुरू हो जाते हैं कि हमें जो लोग हैं वो हमें एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते, रिजेक्शन का एलिमेंट तो नहीं है, वो सारा जो काम है वो स्टार्ट हो जाता है। फिर अगर हम ये देखें कि तेरह से अट्ठारह साल के दरमियान क्या हो रहा है, तो उस दौरान सोशल एंजाइटी हो रही होती है, पैनिक हो रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि ये बच्चों का टीन एज टाइम पीरियड है और टीन एज के अंदर बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस आ रहे होते हैं, नीड फॉर सोशल अप्रूवल बहुत हाई होता है, कॉम्पिटेंस जो है उनको अपनी एक्सप्रेस करनी होती है कि we are competent, they are struggling hard in their academia and other things. तो कहने का मतलब ये है कि ये जो सारी चीज़ें हैं ये नेचुरल प्रोसेस है। हाँ, कब हम कहेंगे कि ये नेचुरल नहीं है? जब ये चीज़ एक्सेसिव हो जाए, एज अप्रोप्रिएट ना रहे, और उस वक़्त हम ये कहेंगे कि इस बच्चे को जो है वो सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर है, ठीक है। यानी आम तौर पर ये देखा जाता है कि बच्चे जब स्कूल जाते हैं तो वो एक दो वीक लेते हैं अपने आप को एडजस्ट करने में, और स्टार्ट में पेरेंट्स को भी परमिशन होती है कि वो स्कूल में रुकें, लेकिन that time period will be only for one month, यानी फोर वीक्स। अगर फोर वीक्स के बाद भी और बच्चे की एज जो है वो तीन साल से अबव है, तो इसका मतलब क्या है कि उसके अंदर अब जो बिहेवियर एग्जिबिट हो रहा है वो इनअप्रोप्रिएट है उसके डेवलपमेंटल एज के रेफरेंस में।
So these are the developmental considerations जो आपने जहन में रखनी है कि किस स्टेज के ऊपर बच्चे के अंदर कौन सा फियर या एंजाइटी डेवलप हो सकती है और आफ्टर व्हाट टाइम जो है वो इस काबिल हो जाता है कि वो इस एंजाइटी को ओवरकम कर सके।